नमस्कार, मैं विजय कुमार सेंड, आज फिर आपके सामने लेकर हाजिर हूँ, 10th class SST, chapter number 12, RBSC board, बात करेंगी आज हम chapter 4, chapter 12, sorry, chapter 12, part 4, नवभारती परिवार आपका स्वागत करता है, जैसा कि पिछले वीडियो की सफलता के बाद, आपके द्वारा दिये गए मोटिवेशन, आपके द्वारा दिये गए कमेंट्स, आपके व्यूज, आपके द्वारा सब्सक्राइब करके जो सयोग दिया गया, उनसे मोटिवेश की फलसरूप आज मैं चैप्टर 12 का पार फोर्थ लेकर आपके सामने हाद जीर हूँ आपसे बस यही गुजारिश करते हैं कि आप अधिक सदिक वीडियोस को देखें और अपने सह पार्टियों को अपने साथियों को आउगत करवाए ताकि उन्हें भी मेरे द्वारा प्रद फोर्थ जो है इसमें आज का हमारा टॉपिक है जनसंख्या ब्रदी जनसंख्या ब्रदी जैसे हम इंगलिश में कहते हैं पॉपुलेशन ग्रॉथ जनसंख्या ब्रदी सबसे पहले हम इसका अर्थ पढ़ेंगे कि जनसंख्या ब्रदी होती क्या है जनसंख्या ब्रदी क्या अच्छी रहती है समाज के लिए क्या जनसंख्या ब्रदी बुरी रहती है जनसंख्या ब्रदी का प्रभाव क्या रहता है आखिर जन्संग्य वर्दी होती क्यों है कारण क्या है और हमारी सरकार ने उनके लिए क्या क्या प्रियास किए इन तमाम बातों पर आज हम चर्चा करेंगे तो सबसे पहले हम जांक बात करते हैं जन्संक्य वर्दी की बारे देखो जन्संक्य वर्दी क्या है एक्जामें सीधा कुछ बनता है कि जन्संक्य वर्दी किसे कहते हैं तो जन्संक्य वर्दी जो है वो दो चीज़ों पर डिपेंड करती है सबसे पहली बाद विशेश इस्थान पर्टिकुलर प्लीस पर्टिकुलर प्लीस विशेश इस्थान और विशेश समय विशेश इस्थान में आप ले सकते हैं जैपूर, जोदपूर, राजस्तान, दिल्ली, भारत, कोई भी पर्टिक्लर एक इस्थान, ठीक है, और विशेश समय में आप ले सकते हैं, एक साल, पांच साल, दस साल, ठीक है, तो विशेश इस्थान और विशेश समय, विशेश समय में, किसी विशेश इस्थान पर एक निश्चित समय में, एक विशेश समय में होने वाले परिवर्तन को जन्संख्या व्रद्दी कहते हैं, यह जन्संख्या व्रद्दी यह परिवर्तन सकारात्मत भी हो सकता है, और यह परिवर्तन नकारात्मत भी हो सकता है, जो जन्संख्या पहले थी, अगर उससे जन्संख्या आगे बढ़ी है, उससे जन्संख्या में व्रद्दी हुई है, पहले माना संक्या 100 ती और आप बढ़कर के संक्या 10 हो गई 10 बढ़ गई और संक्या हो गई 110 तो इसता कारात्मत बढ़ती है पहले किसी च्छेटरी कि जनसंक्या 100 ती और एक वर्स में वो जनसंक्या 10 गढ़ करके 90 रह गई तो यह परिवर्तन नकारात्मत है तो हमने सबसे पहले बात की जन्संग के अवर्दी की जन्संग के अवर्दी क्या है तो जन्संग के अवर्दी किसी विशेश इस्थान में विशेश समय में होने वाला एक परिवर्तन है और इस परिवर्तन को हम जन्संग के अवर्दी कहते हैं और ये वर्दी प्रकार अच्छा यह परिवर्तन जो है यह परिवर्तन को हम दो तरह से देखते हैं एक परिवर्तन है सापेक्ष एक परिवर्तन क्या है सापेक्ष ठीक है दूसरा परिवर्तन क्या है दूसरा परिवर्तन इसे सापेक्षवर्दी कहते हैं और दूसरा परिवर्दन जो है इसे कहते हैं वार्षिक इसे वार्षिक या दश्की वर्दी कहते हैं इसे वार्षिक या दश्की वर्दी के नाम से जानते हैं तो यह जो परिवर्दन है या यह कहे जन्संग के वर्दी कितने प्रकार की होती है तो जन्संग के वर्दी दो प्रकार की हुई एक साफेक्ष वर्दी दूसरी है वार्सिक या दस्की वर्दी जन्संग के अलगातार बढ़ रही है जन्संग में जो बढ़ोतरी है ठीक है उसे साफेक्ष वर्दी कहेंगे और वार आगे बढ़ते हैं कि जन्संक्या वर्द्धी जो है इस जन्संक्या वर्द्धी का कारण क्या है इसमें एक बात और कि प्रतिक हजार लोगों पर प्रतिक हजार लोगों पर प्रतिक एक हजार लोगों पर प्रति एक हजार लोगों पर होने वाला परिवर्दन है मतला वर्दी दर का जो संबन्ध है जनसक्या हैं ऑव सोरी कि प्रतिष्ट निइस एक हजारकिने सो लोगों पर कि प्रतिष्ट यहां पर यहां पर होने वाला परिवर्दन है आगे है इसका कारण क्या है जन्जंक्या व dokładousse कि जन्जंक्या वरद्दी का कारण क्या है कि मैं जन्ज इत्प अदेgoing करता 익 masa करतें जन्संक्या वरद्दी कारण है आखिर ये जंशन के अब रद्धी जो है इसका कारण क्या है तो इसके कारण को हमने तीन भागों में कितने भागों में तीन भागों में देखा है नमबर एक इसका जो पहला कारण जो पाया है वो पहला कारण है जनमदर इंग्लिश में कहते है बर्थ रेट दूसरा तो इसका कारण है वो है म्रस्ति उदर इसमें करते हैं डैथ रेट और तीसरा तो कारण है वो है प्रवास उसे गता है माईग्रेट जन्दर बर्थ रेट मर्क्यूदर डैथ रेट और प्रवास माईग्रेट ये तीन कारण हमारे सामने निकल करके आते हैं कि जन्संक्या वरद्धी जो ये है जन्संक्या वरद्धी की मैं जो बात कर रहा हूँ ये जन्संक्या वरद्धी के तीन कारण है तीन कारण कौन-कौन से सबसे पहला जन्दर दूसरा मर्क्यूदर और तीसरा प्रवास जन्मदर क्या है जन्मदर क्या है तो आपको पता है कि पहली जीज तो हमारे भारत की ज़ो है वो जन्मदर भी क्या है ज्यादा है मृत्युदर की बात करें बताओ आप सोचो गैस करो कि मृत्युदर ज्यादा है या कम है जिसके कारण जन्शंक्या व्रद्धी बढ़ती है बताओ जन्शंक्या व्रद्धी की बात कर रहा हूँ तो जन्शंक्या मृत्युदर जो है म्रतियु दर कम होनी धित ज्यादा होनी अप्के मन में अरह हों गासर बढ़य कि बात करें युद्यु धर कम होनी है और जदा म्रतियSP정을 बातके मीं जय गटाएं और घटेगी तो फिर जन्सन के वरतिक ऐसी होगी अभी बात करने श्टोगी क्यों बड़ तीसरा है प्रवास प्रवास जो है यह प्रवास दो तरह का होता है एक तो है आंतरीक जिसे कहते है इंटरनल और दूसरा है अंतर राष्टी है दूसरा कोंसा है अंतर राष्टी इंटरनेशनल और इंटरनल या एक्स्टरनल भी कह सकते हैं देखो जन्दर की बात हम करें ठीक है तो देखो प्रती हजार लोगों पर प्रती हजार लोगों में जीवित बच्चों का जन्द एक हजार लोगों में जीवित बच्चों का जन्द यहां पर एक हजार की बात अभी धान रखना जीवित बच्चों का जन्द कि एक हजार लोगों को बेस बनाए गया है कि एक हजार लोग है तो उन एक हजार लोगों पर जीवित बच्चे कितने जन्द लेते हैं तेके उससे निकालते है जनमदर जनमदर तो आप जानकियों कि भारत में जनमदर ज्यादा है और जनमदर ज्यादा होने कारण जनसंक्या बढ़ती हो रही है हमारे यहां पर जनमदर इतनी ज्यादा है हमारे जनसंक्या इतनी तेजी से बढ़ रही है कि जितनी जनसंक्या ऑस्ट्रेलिया की है उतनी जनसंक्या तो हमारे यहां पर एक साल में पैदा हो जाती है मतलब हम हर साल एक नया ओस्ट्रेलिया तैयार कर देते हैं भारत के अंदर अब बताओ भारत का कंपरिजन हम ओस्ट्रेलिय से कैसी कर से क्योंकि हम तो हर साल नया ओस्ट्रेलिया प्यदा कर देते हैं मर्तियुदर, यहाँ थोड़ा सा ट्विश्ट था आपको, कि सर, मर्तियुदर भी तेजी से बढ़ रही है, और मर्तियुदर तेजी से बढ़ने के बावजूद आपके एरे, उसर धनसंक्या व्रधिदर हो रही है, तो मर्तियुदर तेजी से बढ़ना क्यों? देखे, जब म परंपरा है कि ज्यादा बच्चे पैदा करने चीए, दस बच्चे पैदा करेंगे, अगर पांच मर भी जाएंगे, तो कम सिंग पांच तो बचेंगे, और उन पांच मरने वालों के चक्कर में लोगों को क्या डर है, कि ज्यादा बच्चे मरते हैं, लोगों को डर क्या है कि जन से क्या जादा पैदा चाब है क्यों मरते क्यों है क्योंकि हमारे यहां का स्वास्त का इस्तर हमारे यहां पर सिक्षा का इस्तर हमारे यहां पर सरकार की द्वारा किये गए प्रियास हमारे यहां पर आर्थिक सामाजिक रादनेत्य की माहूल यह आलाग है सामाजीक परिवेश वो सभी कारण है जो हमें ज्यादा जो हमें डराते हैं और यह बताते हैं कि ज्यादा बच्चे मरते हैं और ज्यादा बच्चे मरने के कारण और मरते भी थे, रियल्टी भी है पहले कि अगर मरति उदर के मागरम बात करें तो मर्ति उदर बहुत ज़्यादा थी आप तो मर्ति उदर काफि कम होगी तो मर्ति उदर ज्यादा होने कारण समाज में एक भावना फैली थी एक लोगों में एक अन्ध विश्वास फैला था कि दस बच्चे पढ़ेंगे पांच मर्दा यह तो पांच बचेंगे कि एक हजार जीवित बच्चों पर मरने वाले बच्चों की संख्या एक हजार लोगों पर मरने वाले बच्चो की संख्या यहां पर मरने वालों बच्चो की संख्या मतलब जो पैदा होती हमें मर रहे हैं या मरत्य जनम ले रहे हैं या तो मरत्य जनम ले रहे हैं या पैदा होते ही मर रहे हैं ठीक है? उन बच्चो को इसमें शामिल किये दाएगा आगे बात कर रहा है प्रवास माईग्रेट माईगरिट क्या है एक इस्तान को छोड़कर के दूसरे इस्तान पर चले जाना प्रवास कहलाता है प्राचीन समय से प्रवास चलता आ रहा है प्रवास जरूरी भी था पहले की समय में क्योंकि जब एक जगे पर व्यक्ति रहता था उस जगे एक संसाथ नों वो यूज़ करता था अब आपके संसाथ नों खतम हो जाते थे तो व्यक्ति अपनी आवश्चताओं को पूरा करने के लिए दूसरी इस्तान पर जाता था लेकिन आज जो प्रवास किया जाता है आज वो प्रवास नहीं है आज प्रवास का रूप प्रवास का रीजन है हमारा पुरुष प्रदान समाच जिसके अंदर महिलाएं विवा होते ही सफुराल चली जाती है तो सफुराल दले जाती तो एक स्थान को छोड़ करके दूसरी स्थान पर चली है सपूर्स किस लड़की का पीर जोदपूर है और सफुराल जयपूर मे तो यह क्या हो गया प्रवास तो अब प्रवास भी दो तरह कर बता गया है प्रवास एक तुम्हें आंतरिक दूसरा अंतराश्टी अच्छा यह को मैलाओं की प्रवास जाता होता है लेकिन ऐसा नहीं कि पुरुषों को प्रवास नहीं होता पुरुष भी प्रवास करते है सार पुरुष प्रवास क्यों करते हैं पुरुष इसलिए प्रवास करते हैं कि सबसे बड़ी समश्या है रोजगार की समश्या के लिए मतलब रोजगार की प्राप्ति के लिए शिक्षा के लिए विश्रिश तोर पर पुरुश्वर्वी जो प्रवास करता है वो दो कारण से करता है सबसे प्रतम इस्तान पर है रोजगार और दूसरा है शिक्षा के लिए तो यह रोजगार और शिक्षा के लिए पुरुश्वी प्रवास करता है आगे मात करेंगी प्रवास तो प्रवास दो तरखा है Migration दो प्रकार का है आंत्रिक और अंतरष्टि आंत्रिक प्रवास का प्रवाह मुँन कड़ता जोदपुर से महिला शादी होकर कि ज्यापुर में आ गई तो इससे जो रादस्थान जो है राधस्तान में जैपुर और जोदपुर दोनों इनके लूड़ है तो राधस्तान का दिनसंग्य वर्दी दर जो है उसमें प्रभाव नहीं पड़े हैं यह हम बात करें क्योंकि राधस्तान जोदपुर भी किसमें है राधस्तान में है और जैपुर भी किसमें है राधस्तान तो यह जो आंतरिक प्रवास है इसका इतना प्रभाव नहीं पढ़ता इसका प्रभाव नहीं के बराबर होता है लेकिन दूसरे प्रभाव हम पढ़ रहे हैं अंतरराष्टी प्रभाव और अंतरराष्टी प्रभाव यह है कि जिसमें एक देश के नागरिक एक देश के व्यक्ति दूसरे देश में चले जाए या दूसरे देश के व्यक्ति किसी एक देश में आकर के रहने लिए तो इसे कहते हैं प्रवास तो प्रवास जो अंतराष्टिक प्रवास है इसका प्रभाव ज्यादा दिखता है आंतरिक प्रवास है इसका प्रभाव नहीं होता है देखें आंतरिक प्रवास ये गाव ठीक है हम आंत्रिक प्रवास को यह समझ सकते हैं आंत्रिक प्रवास जो है सिगाओं मिसे शहरों की और गाओं से शहरों की और कह सकते हैं आंत्रिक प्रवास को जबकि बहाई प्रवास को यह अंतराश्टी प्रवास को शहरों से और गाओं से दूसरी देशों की और कहेंगे तो यह हम ने पड़ा जन्शंग्य वर्दी के तीन कारण और जन्व संग क्या पज्द्धी है उसके तीन कारण सबसे नंबर वान जंगदर, नंबर टू, मर्तिउदर और नंबर तेन प्रवास next हमारा जो topic है वो है नगरीकरण अब हमारा topic है वो है नगरीकरण urbanization अर्बनाईजेशन जन्संग्य वरधि यह पार्ड है भी हमनेам तीन पbreatंग नत्रा प्रवास यह वह त्रुपिक था नगरी करन्स необходимо कि इसका मैं जो नाम है वो है नगर नगर की तरफ नगर की और नगरी करण का आगर मैं मिनिंग देखू तो आर्थ निकलेगा इसका नगर की और या शहरों की और बढ़ना क्या कहलाता है नगरी करण क्यों बढ़ते हैं नगर की और पर दोबाद किती दुबार फिर से बात कर रहा हूं कि कि हमारा भारत जो है वो 70% जन्षंग के भारत की पॉपुलेशन है भारत की 70% पॉपुलेशन वो आज भी कहा निवास करती है विलेजेज में कि गाव में निवास करती है ठीक है कि में निवास करती है और इन सेवंटी प्रण जो पॉपुलेशन जो गाव में निवास करती है उनका आज भी जो वर्क है वो क्या है एग्री कल्चर है अधिकतर लोगों का आज भी गाव के अंदर जो कमाई का इंकम का बिद्निस का या फिर ऐसे कहें कि आज जीवी का का रोजे रोटी का जो माध्यम है जो जरिया है वो है एग्री कल्चर क्रशी है और क्रशी जो है ये क्रशी मांसून का जुवा कि खता यहानव नहीं हुँए और मांसुन अच्छा नहीं अगर कि खाते में कुछ नहीं जा पाता है कि अब ऐसी दशा में क्या करीं तो उनका शहरों की ओर काम धंदे के लिए अगरी कल्चर धीर धीरी कम होता जा रहा है जब मान्सून डिपेंड है मान्सून संहीं समय काने पाने की कमी चल रही है ठीक है मांसुन समय पर आता नहीं है पाने की कमी है तो धिर धिरे एग्रिकल्चर जो सेक्टर है एग्रिकल्चर का जो प्रफाव कम होता जा रहे हैं करशी छेत्र धिरे-धिरे कमी की ओर हो रहे हैं घरता जा रहे हैं और घरता एग्रिकल्चर सेक्टर घरता करशी कि और पलाइन के लिए नगरों की और शहरों की और पलाइन के लिए जब काम धन्दा नहीं होता क्रशी जो है क्रशी का छेत्र घट रहा है क्रशी मांसून पर डिपेंड है और कोई चारा है नहीं तो ऐसी कंदिशन में शहरों की और बढ़ना एक लाजमी है इससे शहरों पर क्या फ्रक पड़ेगा शहरों पर को ब्रहा पड़ेगा तो हां बिलकुल शहरों की आबादी बढ़ रही है शहरों की दंसंग क्या बढ़ रही है शहरों की जो पॉपुलेशन है वो बढ़ रही है और गाउं की जो पॉ और शेहरuesta की पॉपलेशन है वह बढ़ लगे कल दुसरी चीज गाव सिकुड रहें GDP पहले यह चेटर था है अब ग श्खुड रहे हैं अरुद जू है जू पहले इतना है आप इतना है शहर दीर दीर बढ़ रहा है वह शहर धे शेहर का जो यह 9 defल है शहर की जो आबादी है वह धिर धे बड़ रही धे तो हमने चोटा टोपिक किलियर किया कि नगरी करण या के टॉपिक है सलेवस में, कि आर्बनाइजिशन क्या है, तो आर्बनाइजिशन नगरों की और बढ़ना, शहरों की और बढ़ना ही क्या है, नगरी करन, क्यों बढ़ते हैं, क्योंकि मुख्य जो परपस है, वो है रोजगा, और रोजगा के लिए हमें शहरों की और बढ़ना हो संक्या के लिए क्या कर रही है हमारी सरकार जन संक्या के लिए इसके लिए सरकार ने कि अमारी सरकार ने बढ़ती जनसंक्या को देख जनसंक्या निती 2000 जारी की है जनसंक्य निती 2000 देखो 2000 के जिस साल में कोई policy या कोई अधिनियम या कोई नियम पारिक होता है अक्षर उसको उसी नाम से जाना जाता है तो population the policy है Population Policy 2000 Population Policy जन्शंक्या निती सरकार ने बड़ती जन्शंक्या को दिमीगती प्रदान करने के लिए व्यावस्तित करने के लिए घरते संसाधनों को रोगने के लिए बड़ती माँ घटी जन्संक्याँ को इस्तिर करने के लिए जन्संक्यानिति दो हजारद ऩानी जन्संक्यानिति के तहत परिवार नियोजन के परिवार चल्णक ऐसे परिवार नियोजन् pandemic है कि साधनों को अपनाने पर जोर दिया गया है, सिक्षा का इस्तर बढ़ाने पर जोर दिया गया है, कि एडुकेशन बढ़ेगा, बढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा इंडिया, कि सिक्षा के इस्तर जितना बढ़ेगा, जितने लोगे समजदार होंगे, जितने लोगे समजदार होंगे, जितने लोगों को रोजगार मिलेगा, जितने लोग परिवार कल्यान, कालिकरम को अपनाएंगे, जितने लोग सिक्षित होंगे, उतने ही जन्संक्या बरदिदर कम ह होगी तो जन्संग्या निती 2000 के हमने बात के और यहां पर परिवार कल्यान मुख्य बिन्दू है कि कि मैं उम्मिद करता हूं कि आपको मेरे द्वारा बताई गई यह समस्त जानकारिया पसंद आई होंगी ठीक है और आगली कड़ी में फिर एक नए टोपिक के साथ फिर एक नए बिन्दू के साथ फिर एक नए चर्चा के साथ फिर हाजिर होंगे इसी जनल में तब तक के लिए नमस्कार जाहिन जय भारत